तो देखिए हमारे पास जैसे ये पूरा टैब है, इसमें टैब वाइज कवर करते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ से कट कॉपी पेस्ट और पेस्ट स्पेशल आपको पता ही है, formatting का आपको मालूम है। यहाँ से आपका जो है अलाइनमेंट होता है, ठीक है जी। ये सब ऑलमोस्ट पता ही है, इंडेंटिंग के लिए होता है, ठीक है जी। इंडेंट पता ही होगा, जैसे कि अगर इस पर सेल में आपको थोड़ा सा छोड़ के लिखना है तो इंडेंट आप यूज कर सकते हैं, ठीक है जी। इंक्रीज डिक्रीज इंडेंट आप यूज कर सकते हैं। रैप टेक्स्ट आपको मालूम होगा, रैप टेक्स्ट, ठीक है जी। ये नंबर formatting है, इसमें इंक्रीज डिक्रीज 0 के लिए है। Then conditional formatting पता है, फॉर्मेट एज Table, ठीक है जी। फॉर्मेट एज Table हमारे पास यूज आता है, जैसे पाइवट Table में एक ऑप्शन था कि उसको बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है। चलिए मैं एक बार पाइवट Table का अगेन खोल लूँ और उससे लिंक करके आपको दिखाता हूँ कि ये क्या चीज़ है। तो अब इस पे जो पाइवट Table लगा है, अगर मैं इसमें नई एंट्री करूँ कोई, मान लीजिए नीचे कोई एक एंट्री हो जाती है, और इसमें कुछ data डाल देता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, इसको जाके रिफ्रेश करता हूँ, मिराज करके डाला मैंने, तो इसमें आया नहीं, ठीक है जी। प्रॉब्लम क्या है कि जो ये data सोर्स जो हमने सिलेक्ट किया था, देखिए चेंज data सोर्स का ऑप्शन होता है अपने पास, तो इसमें जो देख रहे हैं J668 तक ले रहा है ये data, J668 तक, मतलब अब ये 669 रो है यहाँ पे, तो data खाली यहाँ तक ऐसे ले रहा है, एक रो छूट जा रही है। तो इस तरह से data ऐड होता रहे और हमारी रेंज गड़बड़ कर रही है, तो उस केस में क्या करेंगे, तो उस केस में इसको Table में कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है जी। Table कन्वर्जन के दो तीन तरीके हैं, कंट्रोल टी कर सकते हैं आप, कंट्रोल टी कर सकते हैं तो ये डायल क्रिएट Table का डायलॉग बॉक्स आता है, माई Table एज हेडर्स करके, इससे भी हो सकता है। और दूसरा ऑप्शन है फॉर्मेट एज Table, तो कोई भी एक formatting अप्लाई कर दीजिए, माई Table एज हेडर, ये भी सेम काम करेगा, ठीक है जी। Table का नाम यहाँ से चेंज कर सकते हैं, डिजाइन टूल बार अपने आप आ जाती है इसमें। तो Table का नाम मैं data कर देता हूँ, ठीक है जी, कुछ भी कर सकता हूँ। अब ये एक Table बन गया है। Table की पहचान क्या है कि जब मैं इसको ये डाउन करता हूँ, स्क्रॉल डाउन करता हूँ, तो ये जो ABCD जहाँ लिखा था वहाँ पे अपने इनकी हेडिंग्स आ जाती है, ठीक है जी। अब मैं चेंज data सोर्स में क्या करता हूँ, यहाँ पे शीट 3 है ना, तो इस रेंज की जगह क्या कर देता हूँ, उस Table का नाम दे देता हूँ, ओके कर दिया, तो ये अपने आप आ गया मिराज। अब Table की एक खासियत होती है कि अगर आप इसमें कुछ और लिखना चाहें तो ये अपने आप को एक्सपैंड करती है। देख रहे हैं कि formatting अपने आप हो गई, Table अपने आप को एक्सपैंड कर देती है। इसी तरह से जब आप अलग से कुछ लिखना चाहें तो ये अपने आप को नीचे भी एक्सपैंड करती है। मैं यहाँ पे दे देता हूँ, तो ये एक्सपैंड होता रहता है data. मान लीजिए एक्सपैंड नहीं हुआ किसी कारण से, तो यहाँ से जाके ये एक छोटा सा एरो बन जाता है, इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो इसकी रेंज होती है आपकी Table की, ठीक है। अब यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये अपने आप आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो है इस वाले मॉडल में दिक्कत कम होती है अपना फॉर्मेट एज Table. हाँ, रेंज में कन्वर्ट करना हो इसको अगेन तो क्या करेंगे, Table या डिजाइन में जाके कन्वर्ट टू रेंज कर देंगे, ये वापस रेंज में बदल जाएगा Table से, ठीक है जी। formatting बेशक ना बदले बट ये रेंज में बदल जाएगा सिंपल data में जैसा पहले होता था, क्योंकि इसमें कुछ लिमिटेशन होती है आपकी, वो मतलब एडिशनल फीचर होते हैं, उसको आप लिमिटेशन जैसा महसूस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे है तो यहाँ पे एडिशनल ऑप्शन है, कुछ टोटल रो ऐड कर सकते हैं, अपने आप ही कर चलती है, ठीक है। टोटल रो इसके अंदर क्या है कि ऑप्शन होते हैं, एवरेज चाहिए, सम चाहिए, बहुत सारे एडिशनल ऑप्शन अपने आप आ जाते हैं, ठीक है जी। ये चाहते हैं नहीं चाहते हैं तो लगा सकते हैं, Table के टूल्स होते हैं कुछ, ठीक है जी। Then इसमें इंसर्ट सेल बीच में इंसर्ट करनी है, शीट रो इंसर्ट करनी है, कॉलम इंसर्ट करना है, रो इंसर्ट करनी है, ऊपर करनी है, ठीक है जी। Insert table column to left, insert sheet, तो यहाँ पे इंसर्टिंग के ऑप्शन है। इसी तरह से आपके पास डिलीटिंग के ऑप्शन है। फॉर्मेट के, फॉर्मेट में row height, auto fit height, auto fit क्या होता है, ऑटो फिट रो हाइट कर देता हूँ तो ये जो हाइट होती है वो अपने आप एडजस्ट हो जाती है। जैसे ये है, ऑटो फिट करते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं ना तो उसका ऑप्शन भी है ऑटो फिट का। ऐसे ही कॉलम ऑटो फिट का है, कॉलम विड्थ दे सकते हैं कि कितनी आपने करनी है कॉलम की विड्थ, ठीक है जी। 20 कर दूँ, ये चौड़ा हो जाएगा, ठीक है जी।
हाइड अनहाइड, हाइड अनहाइड के सारे ऑप्शन यहाँ है। रो हाइड करनी, कॉलम हाइड करना, सब चीजें। शीट्स को रिनेम करना, मूव करना, कॉपी करना, टैब कलर करना, शीट को प्रोटेक्ट करना, सेल को लॉक्ड अनलॉक्ड हम प्रोटेक्शन में जाके करते हैं ना, तो आप यहाँ से डायरेक्ट कर सकते हैं। एक सीधा सा पकड़ के इसको फॉर्मेट में जाके अनलॉक सेल अनलॉक सेल कर सकते हैं इस ऑप्शन से। फॉर्मेट सेल से अपना ये वाला ऑप्शन खुल जाता है। ठीक है जी। ऑटोसम में आपके थोड़े से फार्मूले आपके पास पहले से ही दिए होते हैं तो वो आ जाते हैं। ठीक है जी। फिल को देखते हैं एक बार। फिल में क्या होता है अपना, जो हम 1 2 3 4 करके ऐसे करके नहीं कर देते, इसको ड्रैग कर देते हैं, तो ये ड्रैगिंग सिस्टम कहता है, ये कहलाता है फिलिंग। ठीक है जी। अब फिल कैसे होता है, जैसे मैंने एक कर दिया और यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, ठीक है जी। फिल डाउन, तो डाउन में फिल कर देगा, राइट में, अप में, जहां करना चाहे वैसे कर देगा, राइट में फिल कर देगा। इसी तरह अप डाउन में भी फिल कर देता है, सेम चीज। ठीक है जी। अगर आपको सेम कॉपी करना है। Then आता है सीरीज अपने पास, ये हटाता हूँ मैं। सीरीज के अंदर आपके थोड़े से एडवांस ऑप्शन आ जाते हैं, जैसे सीरीज कॉलम में linear, step value 1, stop value है, पहले 1 का देख लेते हैं, तो एक एक की इंक्रीमेंट हो गई। ठीक है जी। मतलब 1 2 3 4 5 6, आप चाहते हैं कि 2 के उसमें बढ़े तो सीरीज में जाके इसको स्टेप वैल्यू 2 कर सकते हैं, तो 1 3 5 7 इस तरह 2 2 में बढ़ गया। ठीक है जी। जब आपको ट्रेडिशनल फिल से कुछ एक्स्ट्रा करना हो तो इसके अंदर ऑप्शन है। अब दूसरा आप चाहते हैं कि चलिए 2 2 में बढ़े पर 10 से ज्यादा ना जाए, ठीक है, तो ये वहीं तक आएगा, उससे पार नहीं करेगा। और देखते हैं, यहाँ से रो कॉलम चूज कर सकते हैं। मान लीजिए आप रो में इस तरह से कर रहे हैं या कॉलम में कर रहे हैं तो रो कॉलम वहां से चूज कर सकते हैं। फिल की बात कर रहे थे। ग्रोथ, ग्रोथ में क्या होता है कि आपका जैसे मल्टीप्लाई होती जाती है वैल्यू, 1 में तो कोई मल्टीप्लिकेशन नहीं होता, 2 लेके देखता हूँ तो क्या होता है, ग्रोथ में 2। ठीक है जी, तो 2 की ग्रोथ हुई, तो ये मल्टीप्लाई करता जाता है पावर के साथ, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 दूनी 32, इस तरह से चलाता है। Then आपका है डेट, जो कि आपका डेट में यूज होता है, तो एक मैं डेट डाल देता हूँ यहाँ पे, नीचे। डेट में क्या है कि आप डे वाइज करना चाहते हैं, ठीक है जी, नॉर्मल डे वाइज इंक्रीमेंट करते हैं। मैं कहता हूँ 2-2 की इंक्रीमेंट करो, तो 2-2 दिन करके आगे बढ़ाए, ठीक है जी। इसके बाद मैं कहता हूँ कि वीक डे, वीक डे भी ऑलमोस्ट सेम होता है। मंथ, इसमें मंथ का इंक्रीमेंट होगा, एक मंथ का हम वो कर रहे हैं तो हर एक मंथ, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, इस तरह से बढ़ा। फिर ईयर बढ़ाएंगे तो ईयर बढ़ जाएगा। उसके बाद है ऑटोफिल। ऑटोफिल आपका नॉर्मली जो हम ड्रैग करते हैं वो ऑटोफिल होता है, ठीक है जी। इसके बाद एक और चीज होती है जस्टिफाई। जस्टिफाई कहाँ यूज करते हैं, जैसे 2 में data है आपका, 2 सेल में है, आपको एक में लाना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाया था कि जनवरी फरवरी करके मैंने formula की तरह बनाना था उसे, तो मुझे एक ही सेल में लानी है, सारी वैल्यू अलग अलग सेल में पड़ी हुई है। तो इसमें क्या करना होता है, पूरा data सिलेक्ट करके वहां तक खींचना होता है कि जहां तक आपको लगे कि एक सेल में आ जाएगा, ठीक है जी। हाँ, इतना स्पेस काफी होगा मेरे हिसाब से। तो यहाँ से फिल को करके हम जस्टिफाई कर सकते हैं, तो ये एक ही सेल में आ जाता है data, उसमें नहीं आता। अब वापस वैसा करना है पहले जैसा, तो इसको ले जाना होता है कि जब आपको लगता है कि एक सेल में अब एक ही वैल्यू आएगी, ठीक है जी, उतना आपको छोटा करना पड़ता है। और then फिर क्या करना है, हमें अगेन जस्टिफाई करना है, तो वापस एक्सटेंड कर देगा ये, ठीक है जी। तो कई जगह आपके पास ऐसी प्रॉब्लम आती है कि 2-3 सेल भरी हुई है, उनको एक में लाना है, Word से कॉपी करके ला रहे हैं, तो उसमें ये इस तरह की प्रॉब्लम आती है, तो उसको हम टैकल कर सकते हैं, ठीक है जी। अब क्लियर, क्लियर में जैसे मैं इसमें थोड़ी सी formatting कर देता हूँ, ठीक है जी। क्लियर अलग अलग तरह का होता है, एक जैसे क्लियर ऑल में सब कुछ चला जाएगा, पूरा डिलीट सेल मारेगा। क्लियर फॉर्मेट्स खाली फॉर्मेट क्लियर करेगा। क्लियर कंटेंट, कंटेंट क्लियर करेगा। तो कहीं कमेंट दे रखा है तो क्लियर कमेंट यहाँ से कर सकते हैं, कमेंट क्लियर कर देगा, ठीक है जी। इसके शॉर्टकट से मैं Alt E F से यूज करता हूँ फॉर्मेट्स के लिए मोस्टली, ठीक है। Then आपको सॉर्ट एंड फिल्टर पता ही है। Find and select, find and select में बाकी सारे फाइंड रिप्लेस के आपके function पता है, बट आपको फाइंड रिप्लेस में भी थोड़ा सा एडवांस चीज दिखाता हूँ। थोड़ा सा data ले लेता हूँ ताकि काम करने में आसान हो। फाइंड रिप्लेस, फाइंड आपको कोई भी चीज फाइंड करने के लिए इसमें से थोड़ा सा इसी data को हर जगह कर लेता हूँ। तो अब हर एक शीट पे मैंने ये data कॉपी कर लिया। ठीक है। फाइंड में क्या आता है कि जैसे आपको कुछ फाइंड करना है, ठीक है, आपने फाइंड नेक्स्ट किया तो ये नेक्स्ट नेक्स्ट फाइंड करता जाएगा, ठीक है जी। इसकी एक चाल होती है कि ये मतलब एक कॉलम वाइज जैसे फाइंड कर रहा है, तो इसकी चाल को बदला जा सकता है या एक ही शीट में फाइंड कर रहा है। तो आप शीट भी चूज कर सकते हैं, वर्कबुक भी चूज कर सकते हैं। तो ये क्या है कि इससे आगे अगली शीट में भी बढ़ जाएगा, ठीक है जी। अगर उसमें नहीं मिली, पूरी वर्कबुक में सर्च करना है तो यहाँ से आप वर्कबुक सिलेक्ट कर लें, तो वो जो आप फाइंड कर रहे हैं वो किसी भी जगह होगा तो ये सर्च करके ला देगा। फाइंड ऑल करेंगे तो ये हर जगह हमें रेफरेंस दे, इसमें एक लिस्ट बना दी इसने कि ये data कहाँ कहाँ पे है, ठीक है जी। तो शीट 2, शीट 4, शीट 5 हर एक जगह जिस पे क्लिक करेंगे ये वहां पे चला जाएगा, ठीक है जी। एक data सा बना देता है आपके सामने। दूसरा जो सर्चिंग स्टाइल होता है हमेशा बाय रो होता है, ठीक है जी। बाय कॉलम भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ है, मैंने अब सिलेक्शन दे देंगे तो एक इसी एरिया में सिलेक्ट करेगा और कहीं नहीं, ठीक है। अब इसमें मैं फाइंड कर रहा हूँ तो देखिए कैसे कैसे चल रहा है। ये कॉलम वाइज चल रहा है। अगर मैं इसको रो सिलेक्ट कर दूं तो ये रो वाइज चलेगा, ठीक है ना। दूसरा formula वैल्यूज कमेंट। अब कमेंट में क्या फाइंड करना है आपको नहीं पता था, ठीक है जी। कमेंट में आपने सर्चिंग कभी देखी नहीं कि कमेंट में कुछ होता हो उसको फाइंड करें, तो यहाँ कमेंट के अंदर भी फाइंड करा सकते हैं, ठीक है जी। वैल्यूज जो ऊपर दिख रही हैं वैल्यूज, ऊपर की वैल्यूज फाइंड करानी, और जो हम formula रिप्लेसमेंट करते हैं कि F4 करके, तो उसके लिए हम formula सिलेक्टेड होना जरूरी है। अगर वैल्यू सिलेक्टेड होगा तो वो जो हम formula फाइंड रिप्लेस का काम करते हैं वो काम नहीं चलेगा, ठीक है जी। Then खाली वैल्यूज ही नहीं फाइंड करा सकते हम, इससे अपने काफी काम भी होते हैं। कहीं पे आपने कलर दिया है, मान लीजिए कोई स्पेशल कलर दिया है, आप कलर भी फाइंड करा सकते हैं। कैसे फाइंड करा सकते हैं, यहाँ पे फॉर्मेट का ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ से मैं फॉर्मेट चूज करूंगा, या किसी सेल से भी चूज कर सकते हैं, या तो फॉर्मेट के डायलॉग बॉक्स में से चूज कर दीजिए, अदर ये चूज फॉर्मेट फ्रॉम सेल, मैंने ये पिक कर दिया, तो ले लिया, आप पिक कर दिया कोई फॉर्मेट। अब ये मुझे बता देगा कि ये फॉर्मेट कहाँ कहाँ अप्लाई है, ठीक है जी। और मान लीजिए आपने हाईलाइट कर दिया इसको, येलो से हाईलाइट कर दिया इस data को, बॉस ने कहा मैंने तो ग्रीन में बोला था हाईलाइट करने में, तुमने येलो में कर दिया, ये प्रॉब्लम है। आप एक एक करके फिर से रिप्लेस वो करेंगे, जाके चेंज करेंगे। तो यहाँ पे आप रिप्लेस भी कर सकते हैं फॉर्मेट को। हाँ, इसको चूज नहीं करते हैं, इसको फॉर्मेट में से ही कर देते हैं। तो रिप्लेस में जाके आप फॉर्मेट जब चूज कर लेंगे कि उस फॉर्मेट को इससे बदल दो, तो रिप्लेस ऑल करने पे ये जो मैंने येलो से हाईलाइट किया था वो डायरेक्टली इससे बदल दिया, ठीक है जी। कलर भी आप आपस में फाइंड रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है जी, फॉर्मेट्स को। Then एक होता है गो टू। गो टू क्या होता है कि किसी रेफरेंस पे आपने डायरेक्टली जाना है। मैंने कहा AA 500 पे जाना है, तो ये AA 500 address पे पहुंच गया, ठीक है जी। अब रेफरेंस पे जाने के लिए हम गो टू का यूज करते हैं।
ठीक है, कंट्रोल जी इसका शॉर्टकट है, तो आप कर सकते हैं इसको यूज, एकदम से जाना हो तो। इसके बाद आता है गो टू स्पेशल। स्पेशल में स्पेशल चीजें हैं कि जैसे आपने कहीं कमेंट डाले हुए हैं उनको सिलेक्ट करना है, ठीक है, ये कमेंट्स है इन पे जाना है तो गो टू स्पेशल में जाके कमेंट करेंगे तो ये क्या है, कमेंट वालों को सिलेक्ट कर लेगा। चाहे तो देखें तो यहाँ से कलर देख रहे हैं चेंज हो रहा है, कमेंट वाली सेल को सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, ये सारा सिलेक्शन के लिए है। Then constants, constant होती है नॉर्मल वैल्यू जिसमें आपका formula नहीं होता, कांस्टेंट को सिलेक्ट कर लेगा, जितने कांस्टेंट्स होंगे उनको सिलेक्ट कर लेगा। ठीक है जी, जहाँ formula नहीं है उनको सिलेक्ट कर लेगा। और कांस्टेंट भी किस किस टाइप के, नंबर करना है, टेक्स्ट करना है, या लॉजिकल ट्रू फॉल्स जहाँ लिखा हुआ है, या एरर है, उनको अगर एकदम पे सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ से सिलेक्ट करवा सकते हैं। ठीक है, then जहाँ फॉर्मूले लगे हैं उनको सिलेक्ट करना है। अब फॉर्मूले क्या रिटर्न कर रहे हैं वो भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि नंबर रिटर्न करना हो, टेक्स्ट रिटर्न करना हो, उनको। ब्लैंक को सिलेक्ट करवाना हो, ब्लैंक ढूंढ के इसने सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, ये उसी रेंज में दिखा रहा है जो कि हमने एडिट की होगी कभी, उसमें ब्लैंक करना है। अगर मैं इसमें करूं, यहाँ पे ब्लैंक कर दूं और इस पे सिलेक्टेड है मेरा, तो ब्लैंक जब बोलूंगा तो इसने ये भी सिलेक्ट कर दिया और ये भी सिलेक्ट कर लिया, देख सकते हैं कलर चेंज इसको। ठीक है जी। इसके बाद है करंट रीजन। करंट रीजन वही आपका काम करता है कंट्रोल ए वाला data पे। ठीक है, करंट रीजन उसका मैंने जिक्र किया था जब कंट्रोल ए के बारे में बताया था। ठीक है जी। करंट एरे, अब आपने कोई एरे लगाया है तो आपको पता ही नहीं कि वो कितना बड़ा है। ठीक है जी, एरे का formula अपने पास ट्रांसपोज का भी होता है, तो मैं इसको ऐसे सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ कोई formula ट्रांसपोज का, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। ठीक है जी। अब ये एरे कितना बड़ा है मुझे नहीं पता, तो गो टू स्पेशल में जाके एरे को सिलेक्ट कर सकता हूँ, तो पूरे एरे को सिलेक्ट कर लिया ये, क्योंकि एडिट करने के लिए पूरा एरे सिलेक्टेड होना जरूरी है।
Then objects, जैसे आपके चार्ट्स वगैरह हो गए, वो ऑब्जेक्ट है, उनको सेलेक्ट कराना हो तो ये ऑप्शन है। अब इसके लिए ऑप्शन की क्या जरूरत है, ठीक है जी, वैसे भी तो क्लिक करके कर सकते हैं, पर ऐसा है कि VBA में उनकी जरूरत पड़ती है। ठीक है जी, VBA में आप वही कोड access कराएंगे जिनके ऑप्शन होंगे यहाँ पे। अब मान लीजिए आपको कोई ये पिक्चर सिलेक्ट करानी है तो कैसे कराएंगे, क्लिक तो आप कर नहीं सकते कि यहाँ यहाँ जाके इधर क्लिक कर दो। तो सिलेक्ट कराने के लिए जो चाहिए होता है वो होता है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट करेंगे तो ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो जाएगा, पिक्चर चार्ट वगैरह ये सब ऑब्जेक्ट होते हैं। ठीक है। Then इसमें आता है row differences, column differences. Row differences जहां इसमें कोई डिफरेंस होता है रो में उसको सिलेक्ट कर लेता है कि यहाँ से जाके ये रो जो थी हमारी गड़बड़ हो गई, फाइंड नहीं कर रहा है रो का डिफरेंस, इसको सिलेक्ट करके अगर मैं करूँ, ठीक है जी, तो ये रो डिफरेंस इसने पूरे ही सिलेक्ट कर लिया, सब में ही अलग अलग data है, एक जैसा data हो एक जगह अलग हो तो ये पकड़ लेता है उसको। ठीक है जी, इसी तरह कॉलम डिफरेंसेस भी, हालांकि प्रैक्टिकली यूज नहीं करते हैं हम लोग इसे। प्रेसिडेंट एंड डिपेंडेंट, प्रेसिडेंट वो होते हैं कि किसी में अगर कोई सेल रेफरेंस यूज हुआ है, जहां पे मैंने किसी को यूज कर दिया, यहाँ यूज कर दिया, ठीक है जी, तो गो टू स्पेशल प्रेसिडेंट, इसको जैसे यहाँ पे सिलेक्टेड है तो इसका प्रेसिडेंट ढूंढेगा, मतलब इसका पेरेंट ढूंढेगा जिस जिस को हमने यूज किया होगा। तो ये इधर वाले हरीश पे चला गया कि आपने इसको यहाँ से यूज किया था, मतलब B4 का रेफरेंस यहाँ है। इसी का अगर रिवर्स जाना हो कि ये कहाँ कहाँ यूज हुआ है तो आप उसके लिए अपना डिपेंडेंट यूज करेंगे। अब डायरेक्ट लेवल, इनडायरेक्ट लेवल, देखिए इनडायरेक्ट लेवल वो हो जाता है, दो ऑप्शन है उसमें, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। मैंने एक जगह उसको यूज किया और फिर इसको यूज कर लिया, तो यहाँ का डायरेक्ट इनडायरेक्ट लेवल हो गया ना कि हरीश बेस जो है वो यहाँ से आ रहा है और मैंने जो उठाया यहाँ से उठाया, तो ये डायरेक्टली आया कहाँ से ओरिजिनली, तो उसको जानने के लिए हम प्रेसिडेंट को ऑल लेवल तो इसने ये भी सिलेक्ट कर लिया और ये भी सिलेक्ट कर लिया, देख सकते हैं, ठीक है जी। इसी तरह से कि ये कहाँ कहाँ यूज होता है हुआ है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, तो आप यहाँ से जा सकते हैं डिपेंडेंट्स पे ऑल पे, तो अपना ये वाले हो गए, ठीक है। ये सब सिलेक्शन के लिए हैं, जितने भी टूल्स हैं अपने सिलेक्शन के लिए। Last cell of the data, तो ये जहां तक एडिटेड किया हुआ है ना, यहाँ पे लास्ट में आ गया। Then इसके बाद है अपना visible cells only. Visible cells only का अच्छा खासा यूज है कि विजिबल सेल्स ओनली में हम कई बार क्या करते हैं, फिल्टर लगाते हैं और फिर data कॉपी करके ले जाते हैं, कोई स्पेशल data कॉपी करके ले जाते हैं। पर कई बार क्या होता है, पिछला data भी कॉपी हो जाता है। अभी क्या करता हूँ, अभी तो सही हो रहा है, तो कई बार क्या होता है कि इसके पीछे का data भी कॉपी होके ले जाता है। तो कैसे श्योर रहें कि हर बार जो है कि वो पिछला data ना उठाए, इसके पीछे का जो पीछे फिल्टर के पीछे जो है, जैसे 5 से 17 के बीच में जो data है, कई बार वो पूरा का पूरा ले जाता है, तो उसको ना उठाए हर बार श्योर रहने के लिए आपको ये विजुअल सेल्स ओनली सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा कि ये जो सेल हमारे विजुअल होंगी, ऊपर जो दिख रही होंगी, उन्हीं को ही सिलेक्ट करेगा, तो फिर उसमें गलती का चांस नहीं होता, ठीक है जी, उसमें आपका सही वैल्यू आती है, visible cells only. Then conditional formatting आपने कहाँ लगा रखी है, तो अगर कहीं लगा रखी है उसको सर्च करना है तो आपको वो मिल जाएगी। यहाँ conditional formatting कहाँ लगी हुई है, conditional format select कर देगा, क्योंकि नॉर्मल फॉर्मेट और conditional फॉर्मेट पता लगाने के लिए किसी और ने सीट भेजी है तो आपने वैसे नहीं लगा सकते, आपको पता ही नहीं पड़ेगा कहाँ क्या लगा है। या तो आप इधर जाके देखें, मैनेज रूल में जाके, या this worksheet पे देखें, तो सारे आपको दिखा देगा कहाँ कहाँ अप्लाई हुई। बाकी दूसरा ऑप्शन यहाँ से data validation भी इसी तरह से कि जहाँ जहाँ data validation लगाई हुई है, data validation हम यूज करते हैं तो उनको सिलेक्ट कर लेता है कि यहाँ यहाँ आपने data validation लगाई हुई है, वैसे भी दिखाई नहीं देती है।
ठीक है, तो ये सिलेक्शन से रिलेटेड है इसमें सारा। Then उसके बाद सिलेक्ट ऑब्जेक्ट के लिए आपका ये जो अपना एडिटिंग Excel के लिए प्लस का साइन सा आता रहता है, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे तो एरो का साइन आ जाएगा, फिर उसमें ये आपके वो नहीं सिलेक्ट करेगा, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेगा। ठीक है जी, ऑब्जेक्ट कब सिलेक्ट करते हैं हम, जैसे हमें बहुत सारा इनसे काम करना है, इसको इकट्ठा करके ग्रुप करना है, ठीक है जी, तो वहाँ सिलेक्शन पेन में जैसे मैंने ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं, अब मान लीजिए पहले इस पिक्चर के साथ प्रिंट निकालना है, फिर इस पिक्चर के साथ निकालना है, तो यहाँ पे टेम्परेरली आप उनको हाइड अनहाइड कर सकते हैं। हाइड ऑल कर दिया सब हाइड हो गया, शो ऑल कर दिया सब, या इनका यहाँ से ये पिक्चर हटा दी, रहेगी वहीं पर दिखाई नहीं देगी, दूसरी पिक्चर हटा दी। तो इसका यूज भी अच्छा खासा करते हैं हम लोग। बाकी इंसर्ट में आपको पाइवट Table, पाइवट चार्ट पता है, ठीक है जी। पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं कोई भी। क्लिप आर्ट आप लोग जानते हैं, क्लिप आर्ट वगैरह Microsoft के कुछ वैसे होते हैं टूल्स, हालांकि अभी इसमें इंस्टॉल नहीं है तो इसलिए इंस्टॉलेशन में जा रहा है। शेप्स में आपके पास कुछ शेप्स होती हैं, अलग अलग डिज़ाइन होते हैं आपके पास, इसमें आपको ग्राफिकली काम करने में होते हैं, यूज होते हैं। बेसिकली इसमें लाइंस जो होती हैं अपनी, ये अलग अलग तीन तरह की लाइन होती है, पेंसिल की तरह चलती है, बहुत सारे शेप्स हैं, इसको अलग अलग करने की जरूरत नहीं, जैसे भी आप जो भी चाहिए, जैसे फ्लो चार्ट्स बनाने तो उनके लिए भी यहाँ पे अलग अलग तरह की शेप्स है, बैनर, स्टार्स, अलग अलग तरह की आती है। दूसरा स्मार्ट आर्ट है। स्मार्ट आर्ट में कोई लिस्ट क्रिएट करनी है, कोई क्रिएटिव लिस्ट क्रिएट करनी है, वर्टिकल बॉक्स लिस्ट, ठीक है जी, तो आप अपने हिसाब से दे सकते हैं यहाँ पे। ठीक है जी, इसमें क्या है कि थोड़ा सा इंटरेक्टिव होता है आपका, बड़ी जल्दी क्रिएट हो जाता है, कोई अलग चाहिए इनका, इनके ऑप्शन भी यहाँ पे हैं। ठीक है जी, तो ये अपने आप से होता है। जो अपने हम फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाते हैं वो इधर से ही करते हैं स्मार्ट आर्ट में।
जैसे इसमें ऑल में सारे लिस्ट के लिए स्पेशल दिए हुए हैं, लिस्ट के अलग अलग टाइप के। प्रोसेस, आपने कोई प्रोसेस दिखाने हैं तो प्रोसेस के लिए अलग अलग टाइप के बॉक्सेस हैं। मेन है जो मोस्टली यूज करते हैं वो है ये अपना ऑर्गेनाइजेशन चार्ट के लिए, ऑर्गेनाइजेशन चार्ट बनाने के लिए। ऑर्गेनाइजेशन चार्ट का दिखा देता हूँ। जैसे ये, अब इसमें क्या होता है कि हमें बनाने में बहुत दिक्कत आती है, इसको थोड़ी सी सेटिंग जो है यहाँ से हम देख लेंगे। ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में बेस चार्ट ले लेता हूँ। यहाँ पे कोई भी नाम जो हेड हो गया अपना, एमडी हो गया, फिर ये उसका एमडी का पीए हो गया, ठीक है जी। फिर यहाँ मैनेजर हो गए अलग अलग। क्या है कि जब ये चार्ट बड़ा होने लगता है तो गड़बड़ करने लगता है। हमारा इसमें इसी तरह की कैटेगरी है कि एक तो ऊपर वाले में अगर आपको जैसे मैनेजर का थोड़ा सा ग्रेड डाउन करना है, एग्जीक्यूटिव है मान लीजिए, और इस मैनेजर के नीचे रिपोर्टिंग है, अब इसके नीचे हमें असिस्ट वो ऐड करना है तो ऐड शेप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है जी। ऐड शेप आफ्टर, आफ्टर में थोड़ा सा प्रमोट डिमोट का ऑप्शन है तो डिमोट करता हूँ इसको, एक लेवल नीचे है इससे, तो ये अपना है मान लीजिए एग्जीक्यूटिव है, ठीक है जी, दो एग्जीक्यूटिव है। एंटर करेंगे, टैब से भी होता है ये, टैब से करेंगे तो और छोटा होता जाएगा, शिफ्ट टैब करेंगे तो बड़ा होता जाएगा, प्रमोट होता जाएगा, ठीक है। तो दो एग्जीक्यूटिव है। अब इसमें हमने देख लिया कि यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है ना, तो टैब से इनको एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये है कि मैं चाहता हूँ कि जैसे ये आया था इस तरह से, तो इनका हैंगिंग जो है वो सही करनी, तो हैंगिंग में आप लेआउट में जाके कर सकते हैं, left hanging right hanging mostly हम करते हैं स्टैंडर्ड, तो ये इस तरह से सही हो जाता है, ठीक है जी। PAVA के लिए ऐड असिस्टेंट वाली शेप होती है, ठीक है जी। तो इस तरह से आप ये बना सकते हैं। इसी के साथ ही आपके पास बहुत सारे वो भी होते हैं, जैसे जैसे आप जाएंगे कोई भी अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मेरे ख्याल से एक और चीज़ होती है जिसके जैसे लिस्ट बनानी है तो मैं शायद सिलेक्ट करके भी बना सकता हूँ, देखता हूँ कि चलता है कि नहीं चलता।
मैंने सिलेक्ट कर लिया स्मार्ट लिस्ट, नहीं इसमें नहीं, Word में मोस्टली ले लेता है। Word में आप सिलेक्ट करके ना इनको लिस्ट की तरह बना सकते हैं। देखता हूँ कि मैं कर पाता हूँ नहीं कर पाता। मेरा आइडिया है कि ये लिस्ट जो होती है बन जाती है स्मार्ट। नहीं, चलिए छोड़िए, कोई बात नहीं, तो ऐसे भी कर सकते हैं। बाकी ये चार्ट्स का मैं चार्ट वाले टाइम में बताऊंगा। हाइपरलिंक जो देने हैं आपका ऑप्शन है, किसी को हाइपरलिंक देना है यहाँ पे दे सकते हैं। हाइपरलिंक अलग अलग टाइप के होते हैं। जैसे एक होता है कि कोई फाइल खुल जाए। मोस्टली क्या होता है कि हमें कई बार कोई पूरा का पूरा उसके साथ कुछ सेट ऑफ फाइल्स है, जैसे कि आप बता रहे थे कि आप वो Excel की बना रहे थे अपनी रिकॉर्डिंग की, तो फाइल, तो उसके लिए सबसे इजीएस्ट वे है कि एक फोल्डर बनाए और उसके अंदर मेन Excel फाइल को रख दें, ठीक है जी। उस मेन Excel फाइल के बाद एक फोल्डर बना के उसके अंदर रख दें और फोल्डर आपको करंट फोल्डर में मिल जाए। उससे क्या होगा कि वो जो फोल्डर आप किसी को मेल करेंगे वो फोल्डर आपको मेल करना पड़ेगा एक्सट्रैक्ट करके, तो उसके अंदर आपको फाइल Excel में डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो करंट फोल्डर वाले ऑप्शन से चल जाता है, क्योंकि आगे का एड्रेस क्या है जहाँ वो फाइल सेव होती है वो खुद उठाता है। मोस्टली क्या होता है कि आगे के एड्रेस के कारण आपने किसी को भेजी और वो लिंक या एड्रेस वहाँ नहीं मिला तो वो उठाता नहीं। पर करंट फोल्डर वाला ऑप्शन है कि एक उसी जो फाइल पड़ी है के साथ ही उसी फोल्डर में, तो वो आप फोल्डर पूरा नहीं कर सकते हैं, तो आगे का एड्रेस वो खुद उठा लेता है। इस तरीके से अगर आप कोई को बनाते हैं तो रिकॉर्डिंग मैंने ऐड कर दी है करंट फोल्डर करके, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे फाइल वगैरह आपने ऐसे भेजनी तो हाइपरलिंक के इस मेथड का यूज कर सकते हैं। इनसाइड this document आपके पास यहाँ पे अपनी शीट्स है। मान लीजिए आपने शीट 4 पे हूँ, मुझे शीट 1 के A1 cell यहाँ से सिलेक्ट करके इसका लिंक क्या होगा, जैसे मैंने क्लिक किया शीट के A1 पे पहुंच गया, तो लिंकिंग कर सकते हैं इसमें। इसलिए Create new document, name of new document, हालांकि इसकी जरूरत नहीं, ये न्यू आपको क्रिएट करके दे देगा और यहाँ पे सेव कर देगा। ठीक है जी, इस नाम से ये एक नई फाइल खोल देगा और कुछ नहीं करेगा। ठीक है जी, नई फाइल खोल देगा। मेरे ख्याल से उसको जब मैं सेव करूंगा तो वो उसी लोकेशन पे सेव भी हो जाएगी। कंट्रोल एस दबाऊंगा, क्लोज कर दूंगा तो ये नहीं, उस लोकेशन पे नहीं सेव होगी, खाली बस नई फाइल खोलेगी उसके नाम के साथ। Then आपके पास टेक्स्ट बॉक्स होता है, इसके अंदर कोई भी अलग से हम एक्स्ट्रा डिस्क्रिप्शन कमेंट की तरह कमेंट में नहीं देना चाहते, इसके अंदर देना चाहते हैं टेक्स्ट बॉक्स में, तो दे सकते हैं। इसके अंदर काफ़ी सारे आपके डिज़ाइन टूल भी होते हैं, इनको अलग अलग तरह से डिज़ाइन करके आप अपना शेप्स की तरह ही रख सकते हैं, शेप्स की तरह ही होते हैं बेसिकली। हेडर फुटर इसमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, इसके हम मोस्टली Word में यूज़ करते हैं, इसको हम यूज़ करते हैं वहाँ पे। हेडर फुटर की जगह हम यूज़ करते हैं इसमें प्रिंट टाइटल्स का। ठीक है जी, जैसे मान लीजिए data लंबा है, हर एक पेज पे आना है तो ऊपर वाली रो करनी है, तो हम उसको पेज लेआउट में यूज़ करते हैं। पेज लेआउट में जाके प्रिंट टाइटल्स है, ठीक है जी, प्रिंट टाइटल्स में इसको यूज़ कर लेते हैं। Rows repeat to the top sheet के अंदर होता है, तो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, उतना data आपका हर शीट पे रिपीट हो जाएगा। अगर ये data ज़्यादा होगा तो अगली शीट पे भी वो आपके हेडिंग्स आती है। ठीक है, इसी तरह से प्रिंटिंग का बताऊं, प्रिंटिंग में क्या होता है कि कई बार हमें जैसे देख रहे हैं कि ये शीट 6 है, ये आ नहीं रहा है। इस data को मैं क्या करता हूँ, कई बार इसको ड्रैग कर लेता हूँ, थोड़ा बड़ा बना लेता हूँ। अब मैं जैसे प्रिंटिंग पे जा रहा हूँ, यहाँ देख रहा हूँ कि यहाँ पे शीट 6 आ रही है। ठीक है जी, मोस्टली हमारे पास क्या ऑप्शन होता है, पेज सेटअप में हम इसको क्लिक कर देते हैं फिट टू वन पेज, पर फिट टू वन पेज अपना पूरी तरह से नहीं होता। अब खाली आपको कॉलम कॉलम फिट करने हैं, आप चाहते हैं कि जितने कॉलम है वही आए, तो यहाँ से ये जो 1 होता है ना, इसको हटा दीजिए बस। ठीक है जी, तो क्या होगा कि कॉलम तो पूरे आ जाएंगे पर रो बाउंड नहीं होगी आपकी, रो जितना मर्जी स्पेस ले। ठीक है जी, इसी तरह से रो बाउंड करनी हो तो इसको 0 करके, इसको मतलब कुछ ना करके यहाँ पे 1 कर दीजिए, तो रो एक में आ जाएगी, कॉलम को नहीं पूछेगा। ठीक है जी, तो कॉलम अगर आपने एक में करने हैं तो यहाँ साइड वाला बस इसको हटा दीजिए, तो कॉलम अपने आप ही एक में हो जाता है। ठीक है जी। Then objects क्या होता है कि जैसे आपने कई शीट्स में देखा होगा कि Word के अंदर ही Excel बिल्ड कर रखी है, Excel के अंदर Word बिल्ड कर रखा है, तो वो ऑब्जेक्ट्स के थ्रू होता है। कोई फाइल इसमें जाके अटैच करना चाहते हैं, जैसे मैं ये कर देता हूँ, ठीक है जी, इस एरिया में। अब ये इसके अंदर एम्बेड हो गई। अब मुझे इसके अंदर कोई चेंज करना है तो डबल क्लिक करना है, तो मेरी पूरी एप्लीकेशन उसमें बदल जाएगी। ठीक है जी, Word में। अब इसमें क्या हो गया, ये फाइल ही अटैच हो गई इस एरिया से, फाइल इसके अंदर ही अटैच हो गई। ठीक है जी, डिलीट कर देता हूँ इसको। तो एज ए ऑब्जेक्ट हम इसको यूज कर सकते हैं। आ गया, सिंबल, अब कई बार आपको निशानों की जरूरत पड़ती है तो निशान आप यहाँ सिंबल से चूज कर सकते हैं अलग अलग तरह के। और हाँ, इसमें फॉन्ट्स हैं, फॉन्ट्स में से देख सकते हैं। मोस्टली आपके विंगडिंग में सारे होते हैं, विंगडिंग 2, विंगडिंग 3 के अंदर ये निशान होते हैं सारे। ठीक है जी, सिंबल के अंदर। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, कल हम लोग आगे देखेंगे। इसमें थोड़ा सा ही बचा है, वैसे मोस्टली तो हमने कवर कर ही लिया है। जैसे यहाँ से मार्जिन सेट करना हो आप, पेज मार्जिन वैसे नैरो वगैरह, इसको हालांकि मैनुअली लोग सेट कर सकते हैं। लैंडस्केप साइज करना है, A4 page का सेट करना है। प्रिंट एरिया को आप जानते हैं कि जैसे आपने इतने का ही प्रिंट देना है खाली, तो सेट प्रिंट एरिया कर देते हैं, तो इतने का ही मेरे को प्रिंट प्रीव्यू में दिखाएगा, सिर्फ इतना दिखाएगा। ठीक है जी, अगर क्लियर करना हो तो क्लियर प्रिंट एरिया कर देते हैं। ठीक है जी, then page breaks डालते हैं हम। जैसे हमारे पास यहाँ पे पेज ब्रेक प्रीव्यू है, नीचे देखेंगे page break preview. Page break preview में हम ये जो ब्रेक्स होते हैं इनको एडजस्ट कर सकते हैं कि ये मेरा पेज एक पेज यहाँ तक हो, ठीक है जी, दूसरा मुझे बीच में लाना है तो इंसर्ट ब्रेक करके ला सकता हूँ, पेज ब्रेक इसको एडजस्ट कर सकता हूँ कि कहाँ होना चाहिए, कि बीच में मैं पेज को छोटा बड़ा अपने आप प्रिंटिंग के लिए कर सकता हूँ। ठीक है जी, अपने हिसाब से कि कितना हिस्सा कितने पेज पे आना चाहिए। दूसरा होता है बैकग्राउंड।
बैकग्राउंड में कोई दूंगा तो ये पीछे चला जाएगा, ये पिक्चर विक्चर नहीं रह जाती है, इसके बैकग्राउंड में चेंज हो जाता है। ग्रिड लाइन यहाँ से आप हटा सकते हैं। तो अब ये जैसा data है, आप कोई सोचे कि ये पिक्चर हटानी है तो नहीं हटा पाएगा, ठीक है जी, क्योंकि वो बैकग्राउंड में है, तो डिलीट बैकग्राउंड करना पड़ता है उसके लिए। प्रिंट टाइटल्स मैंने बता ही दिया कि रो रिपीट करनी है अगर ऊपर हर एक पे। इसी तरह कॉलम भी रिपीट कर सकते हैं, जैसे आपके कॉलम्स ही ज़्यादा है, 2-3 पेज में कॉलम का प्रिंट लेने हैं तो कॉलम को भी रिपीट कर सकते हैं, मतलब एक कॉलम, ठीक है। Then width एक पेज में आनी चाहिए, 2 पेज में आनी चाहिए, 3 पेज में आनी चाहिए, सेटिंग्स है, ठीक है जी। हाइट एक पेज में आनी चाहिए, 2 पेज में, इस तरह से सेट कर सकते हैं। ग्रिड लाइन ऑन कर देता हूँ, ठीक है जी। ग्रिड लाइन प्रिंट भी करानी हो साथ में आपने तो यहाँ से प्रिंट का ऑप्शन कर सकते हैं, ठीक है। हेडिंग्स प्रिंट करानी है तो हेडिंग्स कौन सी होती हैं, ये अपना ABCD वाली, ये प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन पेन वही वाला है अपना ऑब्जेक्ट्स के लिए। अलाइनमेंट उसी में होता है, अपना ऑब्जेक्ट्स के साथ होता है अलाइनमेंट, ठीक है जी। ऑब्जेक्ट्स को जैसे आपने 2-3 पिक्चर ले रखी तो या कोई शेप्स ले रखी तो इनको साथ में अलाइन कर सकते हैं। जैसे ये है, इन दोनों को सिलेक्ट किया, अलाइनमेंट यहाँ पे ये होती है, इसको भी सिलेक्ट कर लेता हूँ शिफ्ट के साथ, तो align top, align middle, align middle करूँगा, दोनों बीच में आ जाएंगे, सेंटर कर दूंगा, सेंटर में चले जाएंगे, ठीक है। नीचे आ करके जैसे एक मैंने यहाँ कर दिया है, तो अलाइनमेंट हम यहाँ से कर सकते हैं, align right, align left, align centre. Snap to grid क्या होता है, एक तो होता है कि आपकी जो मूवमेंट हो रही है फ्री मूवमेंट हो रही है, मैं कहीं भी जा सकता हूँ। अगर मैं स्नैप टू ग्रिड कर दूंगा इसको तो ये क्या करेगा, ग्रिड लाइन के बराबर करेगा, मतलब ये जो सेल का ऊपर वाला भाग है ना, इसमें टच करेगा, ठीक है, मतलब फ्री मूव नहीं होगा। तो अगर आपको ऑब्जेक्ट्स के साइजिंग में दिक्कत आ रही है कि एडजस्टमेंट करके पूरी तरह से सेट नहीं हो पा रहा, तो स्नैप टू ग्रिड हटा सकते हैं, लगा सकते हैं। स्नैप टू शेप है, जाके सीधा स्नैप डायरेक्टली शेप पे चिपकता है, ठीक है जी। डायरेक्ट इसके साथ ही जैसे हमने करना होता है ना कि कई बार इसके बराबर ही लगाना है, तो ये स्नैप टू शेप का ऑप्शन है, एकदम एग्जैक्ट मैचिंग दे देता है, ठीक है जी। फिर ये ग्रिड लाइन देखनी है नहीं देखनी उसका ऑप्शन है। तो पेज लेआउट में हमने मोस्टली हर चीज़ देख ली, बाकी हम लोग कल करेंगे डिफाइंड नेम वगैरह और data में data validation वगैरह, ठीक है।
चलिए फिर आज की क्लास समाप्त होती है। थोड़ी सी बोरिंग लगी होगी, बट ये है कि ऑप्शंस आपको क्लियर हो जाएंगे।